हेलो एवरीवन, FINAL RevisionWithYASH में आपका स्वागत है और मैं हूं Yash. आज के हमारे इस वीडियो में इंडियन ज्योग्राफी में हम भारत की विभिन्न नदियों और उनमें उपस्थित परियोजनाओं की बात करेंगे। साथ ही भारत में उपस्थित national parks, wild life sanctuaries और विभिन्न BIOPHERE RESERVE की भी बात करेंगे। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। शुरुआत करते हैं भारत में उपस्थित विभिन्न नदियों से। तो सबसे पहले उत्तर या हिमालय की नदियों की बात करते हैं। इसमें सबसे पहले आती है सिंधु नदी। यह तिब्बत में मानसरोवर झील के समीप बोखारिचू हिमनद से निकलती है। दाएं से इसकी सहायक नदियां श्योक, गिलगित, काबुल, कुर्रम, तोची और गोमल हैं। बाईं ओर से सहायक नदियां झेलम, चेनाब, रावी और सतलुज हैं। सिंधु नदी की लंबाई भारत में 1114 किलोमीटर और टोटल 2880 किलोमीटर है। यह अरब सागर में जाकर गिरती है। फिर अगली नदी है झेलम नदी। यह कश्मीर में बेरीनाग झील से निकलती है और इसी नदी में बुलर झील भी उपस्थित है। यह आगे त्रिम्बू में जाकर चेनाब नदी में मिल जाती है। झेलम नदी में उपस्थित कुछ मुख्य परियोजनाएं हैं किशनगंगा परियोजना झेलम, तुलबुल परियोजना झेलम और उरी परियोजना झेलम। अब तीसरी नदी है चेनाब नदी। अब चंद्र और भागा इसके उद्गम स्थान है, जो लाहौल के बाड़ालाचा दर्रे के दोनों ओर स्थित हैं। यह सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। चेनाब रिवर पीर पंजाल में गहरा गार्ज बनाती है और अखनूर के निकट मैदान में प्रवेश करती है। चेनाब में उपस्थित प्रमुख परियोजनाएं हैं सलाला परियोजना चेनाब, बगलीहारी परियोजना चेनाब और दुलस्ती परियोजना चेनाब। आगे आती है रावी नदी। यह हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में रोहतांग दर्रे के समीप से निकलती है। आगे यह माधोपुर के पास मैदान में प्रवेश करती है। यह भी सिंधु की सहायक नदी है। रावी में उपस्थित परियोजनाएं हैं चमेरा परियोजना रावी और थीन परियोजना रावी। अगली नदी है व्यास नदी। व्यास हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे के समीप व्यास कुंड से 4330 मीटर ऊंचाई से निकलती है और आगे पंजाब में कपूरथला के समीप सतलुज में मिलती है। व्यास नदी कुल्लू घाटी में बहती हुई धौलाधर पर्वत को पार कर पंजाब के मैदान में पहुंचती है। व्यास नदी पूर्णतः भारत में बहने वाली उत्तर की पहली नदी है। व्यास नदी में उपस्थित परियोजनाएं हैं हरिके बैराज बांध व्यास नदी, जिससे इंदिरा गांधी नहर भी निकली है, और दूसरा है पोंग परियोजना व्यास नदी।
अगली आती है सतलुज नदी। तो सतलुज तिब्बत में मानसरोवर झील के समीप राकस ताल से निकलती है और शिवालिक पर्वत श्रृंखला को काटती हुई शिपकिला दर्रे से होते हुए हरि के पत्थन या कपूरथला में इसमें व्यास नदी मिलती है। आगे सतलुज में उपस्थित मुख्य परियोजनाएं हैं भाखड़ा नंगल बांध सतलुज, या इसे गोविंद वल्लभ पंत बांध भी कहा जाता है। इसके अलावा नाप्ता झाकी परियोजना सतलुज नदी। अब यह बात ध्यान रखिएगा कि जितनी भी परियोजनाएं हैं उसमें साथ में मैंने उन नदियों का नाम भी जोड़कर रखा है ताकि लंबे समय तक याद रहे। तो अगली नदी है ब्रह्मपुत्र नदी, जिसे तिब्बत में सांगपो और असम में दिहांग के नाम से जाना जाता है। ये तिब्बत में आंगसी ग्लेशियर से निकलती है। इसकी टोटल लंबाई 2900 किलोमीटर है और भारत में इसकी लंबाई 916 किलोमीटर है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियों की बात करें तो दाईं ओर से सुबनसिरी, मानस, संकोश और तीस्ता इसकी सहायक नदियां हैं और बाईं ओर से लोहित, धनसिरी, कामेंग, पारलुंग सांगपो, नयांगफ्यू और बराक नदी इसकी सहायक नदियां हैं। चलिए अब बात करते हैं गंगा नदी अपवाह तंत्र के बारे में। इसमें गंगा नदी को देखते हैं तो गंगा नदी गंगोत्री के पास गोमुख हिमानी से निकलती है। इसकी लंबाई भारत में 2525 किलोमीटर है। यह गंगा, भागीरथी, अलकनंदा आदि नदियों का सम्मिलित नाम है। डिटेल में बात करें तो उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले से गोमुख के निकट गंगोत्री हिमानी गंगा का उद्गम स्रोत है। इसे यहाँ भागीरथी कहा जाता है। फिर अलकनंदा का उद्गम स्रोत बद्रीनाथ के ऊपर सतोपथ हिमानी में है। अब यह जो अलकनंदा है ना, यह विष्णु गंगा और धौली गंगा की धाराओं से मिलकर बनती है। विष्णु गंगा और धौली गंगा आपस में विष्णु प्रयाग में मिलते हैं, जो अलकनंदा बनाते हैं। फिर अलकनंदा की अन्य सहायक नदी पिंडार कर्णप्रयाग में इससे मिलती है। फिर आगे अलकनंदा और मंदाकिनी या काली गंगा का संगम रुद्रप्रयाग में होता है। फिर आगे चल के अलकनंदा और भागीरथी का संगम देवप्रयाग में होता है, जिसके बाद इसे गंगा नदी कहा जाता है। गंगा नदी हरिद्वार के निकट मैदानी भाग में प्रवेश करती है। अब गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। चलिए अब गंगा की सहायक नदियों की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बाएं ओर से रामगंगा नदी निकलती है, जिसके पास जिम कार्बेट NATIONAL PARK भी उपस्थित है। रामगंगा गंगा नदी में कन्नौज में जाकर मिलती है। रामगंगा नदी के समीप ही मुरादाबाद और रामपुर शहर स्थित हैं।
फिर आगे दाईं ओर से यमुना नदी इलाहाबाद में गंगा में मिलती है। फिर आगे इलाहाबाद के आगे ही दाईं ओर से टोंस नदी गंगा में मिलती है। आगे चलकर बाईं ओर से गोमती नदी गाजीपुर में गंगा में मिलती है। गोमती नदी पीलीभीत से निकलती है और इसके तट पर ही लखनऊ और जौनपुर शहर मौजूद हैं। फिर आगे दाईं ओर में करमनासा नदी बक्सर में गंगा में मिलती है। करमनासा नदी के तट पर ही मिर्जापुर है। फिर आगे बढ़ते हैं तो बाईं ओर से घाघरा नदी छपरा में गंगा में मिलती है। अब घाघरा नदी की भी दो सहायक नदियां हैं। पहली है काली नदी जो कुमायूं हिमालय से निकलते हुए बहराइच में घाघरा नदी में मिलती है और दूसरी है राप्ती नदी। राप्ती नदी के तट पर ही गोरखपुर शहर है और घाघरा की सहायक नदी सरयू नदी के तट पर अयोध्या स्थित है। तो ये हो गई घाघरा, काली और राप्ती नदियां जो छपरा में गंगा में मिलती हैं। फिर आगे चलकर दानापुर के निकट सोन नदी गंगा में मिलती है। सोन की सहायक नदी रिहंद है। फिर पटना के निकट पुनपुन नदी गंगा नदी में मिलती है। फिर आगे बाईं ओर से गंडक नदी हाजीपुर में गंगा नदी में मिलती है। गंडक नदी तिब्बत से निकलती है और घड़ियालों के लिए फेमस है। आगे चलकर दाईं ओर से फल्गु नदी गंगा में मिलती है। फल्गु की सहायक नदी है निरंजना नदी। फिर आगे बाईं ओर में भागलपुर के समीप कोशी नदी गंगा में मिलती है। इसकी सहायक नदी बागमती है। कोशी नदी सप्तकोशी धाराओं के रूप में तिब्बत से निकलती है। इसे बिहार का शोक भी कहा जाता है। फिर आगे महानंदा नदी भी बाईं ओर से गंगा में मिल जाती है। अब आगे गंगा अपनी डिस्ट्रीब्यूटरी के रूप में हुगली नदी को निकालती है, जो आगे जाकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। हुगली की सहायक नदी है दामोदर नदी। अब ये जो दामोदर नदी है इसे कोयला नदी कहा जाता है। दामोदर नदी हजारीबाग के पठार से निकलती है। यह पहली बहुउद्देशीय परियोजना थी। आरंभ में यह भ्रंश घाटी से बहती थी। दामोदर में यह परियोजना मुख्यतः बाढ़ रोकने के लिए बनाई गई थी। दामोदर की सहायक नदियों में बराकर और कोनार नदी आती हैं। अब इसी के साथ सोन नदी को भी देख लेते हैं। तो सोन नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है। इसकी सहायक नदी रिहंद नदी है। रिहंद नदी पर ही गोविंद वल्लभ पंत बांध बना है और सोन नदी में वाण सागर परियोजना, पंडित गोविंद वल्लभ पंत सागर परियोजना दोनों बने हुए हैं।
अब अगली नदी आती है यमुना नदी। तो यह बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमानी से निकलती है। वजीरा बाँध और ओखला बाँध यमुना नदी में ही स्थित है। अब आगे चलकर बाईं ओर से गिरीवाटा और हिंडन नदी इसकी सहायक नदियाँ हैं। हिंडन नदी यमुना में गाजियाबाद के पास मिलती है। दाईं ओर से इसकी सहायक नदियों की बात करें तो सबसे पहले चंबल नदी इटावा के समीप यमुना में मिलती है। चंबल की सहायक नदियाँ बनास, शिप्रा, काली नदी और पार्वती नदी हैं। फिर आगे चलकर बेतवा नदी हमीरपुर के पास इसमें मिलती है। बेतवा की सहायक नदियाँ बीना और धसान है। फिर आगे बांदा के समीप केन नदी इससे मिलती है और फिर अंत में यमुना जाकर इलाहाबाद में गंगा नदी से मिल जाती है। तो ये था गंगा नदी अपवाह तंत्र। अब आगे प्रायद्वीपीय भारत की नदियों की बात करते हैं। तो पहले राजस्थान के समीप नदियों को देखते हैं। इसमें पहली नदी है लूनी नदी। लूनी नदी पुष्कर के समीप दो धाराओं, सरस्वती और सागरमती, दो धाराओं के रूप में निकलती है, जो आगे गोविंदगढ़ के समीप आपस में मिल जाती है और यह कच्छ के रण में जाकर विलुप्त हो जाती है। यह भारत की एकमात्र अंतर्वाही नदी है। जोवाई, सुकरी और जोजारी इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। अगली नदी है साबरमती नदी। यह अरावली पर्वत पर जय समुद्र झील से निकलती है और आगे खंबात की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। अगली नदी है माही नदी, जो मध्य प्रदेश के धार से निकलती है। यह भी खंबात की खाड़ी में जाकर मिलती है। इस पर बजाज सागर बाँध बांसवाड़ा में बनाया गया है। याद रखिएगा कि माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। आगे आती है नर्मदा नदी। यह अमरकंटक से निकलती है। इस पर सरदार सरोवर बाँध भड़ौच में, ओमकारेश्वर परियोजना खरगोन में और इंदिरा सागर परियोजना पुनासा में बनी है। और इंदिरा सागर परियोजना में भारत का सबसे बड़ा जल संग्रहण क्षमता है। नर्मदा नदी रिफ्ट वैली से बहती है। आगे आती है ताप्ती नदी। यह मध्य प्रदेश के बैतूल ज़िले में मुल्ताई से निकलती है। इसी के समीप सूरत शहर मौजूद है। ताप्ती नदी में काकरा पारा परियोजना उपस्थित है और पूर्णा इसकी प्रमुख सहायक नदी है। आगे आती है गोदावरी नदी। यह नासिक ज़िले के त्रयंबक गाँव की एक पहाड़ी से निकलती है। यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी और लंबी नदी है। ये बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। इसकी लंबाई चौदह किलोमीटर है। इसे वृद्ध गंगा या दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है। गोदावरी की बाएँ से प्रमुख सहायक नदियाँ पूर्णा, पैनगंगा, वर्धा, वैनगंगा, इरावदी और सबरी नदी है।
और दाईं ओर से मजीरा इसकी सहायक नदी है। अब गोदावरी नदी पर ही निजाम सागर परियोजना उपस्थित है। अब गोदावरी में स्थित जो राजमुंदरी शहर है, ये गोदावरी का डेल्टा हेड शहर है। राजमुंदरी में एजिकर बाँध और तंबाकू शोध संस्थान उपस्थित हैं। चलिए अब गोदावरी के बाद उड़ीसा और पश्चिम बंगाल का क्षेत्र देखिए। इसमें पहली नदी आती है स्वर्ण रेखा नदी। ये रांची के पठार से निकलती है। जमशेदपुर इसी के तट पर स्थित है। यह उड़ीसा और पश्चिम बंगाल की सीमा भी बनाती है। अब अगली नदी है महानदी, जो कि छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिहावा के समीप से निकलती है। इसकी सहायक नदियाँ ब्राह्मणी और वेतरणी हैं और शिवनाथ और हसदो भी इसकी सहायक नदियाँ हैं। आगे महानदी में हीराकुंड बाँध उपस्थित है। कटक शहर महानदी का डेल्टा हेड शहर है। अब इससे पहले जो हमने गोदावरी की सहायक नदी इरावती नदी की बात की थी ना, तो इरावती नदी बस्तर के पठार को दो भागों में बांटती है और इसी में चित्रकूट जलप्रपात भी उपस्थित है, जिसे भारत का नियाग्रा कहा जाता है। चलिए अब दक्षिण भारत में आ जाइए। तो यहाँ है कृष्णा नदी। कृष्णा महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट से निकलती है। इसमें नागार्जुन सागर परियोजना है, जो कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की संयुक्त परियोजना है। इसी के समीप विजयवाड़ा उपस्थित है। कृष्णा की सहायक नदियाँ भीमा, तुंगभद्रा और मूसी नदी है। अब यह जो तुंगभद्रा नदी है ना, यह तुंग और भद्रा से मिलकर बनी है और भद्रा नदी के समीप ही भद्रावती स्टील प्लांट भी मौजूद है। तुंगभद्रा की सहायक नदी हंगरी है। इसके बाद आती है पेन्नार नदी, फिर पोलार नदी और उसके बाद आती है कावेरी नदी, जिसे दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है। इस नदी की विद्युत उत्पादन क्षमता का सर्वाधिक प्रयोग हुआ है। इसी के समीप श्रीरंगपट्टनम द्वीप स्थित है। कावेरी नदी में शिव समुद्रम परियोजना है। इसकी मेंट्रल परियोजना में स्टेनली जलप्रपात उपस्थित है। कावेरी नदी ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है। इसकी सहायक नदियाँ बाईं ओर से हेमावती, सिमसा, अर्कावती हैं और दाईं ओर से काबिनी, भवानी, नोयल और अमरावती नदियाँ हैं। अगली नदी है पेरियार नदी, जिस पर पेरियार परियोजना, इदुक्की परियोजना और सबरीगिरी परियोजना उपस्थित है। पेरियार नदी पेरियार झील से निकलती है और केरल में प्रवाहित होती है। फिर आती है इलायची पहाड़ियों से निकलने वाली वेगई नदी और ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो ये हैं भारत की प्रमुख सभी नदियाँ।
अब आज के अगले टॉपिक में भारत के प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में बात करते हैं। तो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क उत्तराखंड में है। इसका पुराना नाम हैली NATIONAL PARK था, जिसकी स्थापना 1935 में की गई थी। देश में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में टोटल 11 हैं। इसे टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर के लेह जनपद में है। इसका नाम हिमीस NATIONAL PARK है, जिसका क्षेत्रफल 3550 वर्ग किलोमीटर है। भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश में है। इसका क्षेत्रफल पैंतीस सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर है। भारत पक्षी विज्ञानी और प्राकृतिविद सलीम अली को बर्डमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। सलीम अली राष्ट्रीय पक्षी उद्यान जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में स्थित है। देश में सर्वाधिक 94 वन्य जीव अभ्यारण्य अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। आगे डचिंगम सेंचुरी में कश्मीरी स्टैग या मृग पाया जाता है। आगे अरुणाचल प्रदेश की जनजातियों द्वारा पूनंग नृत्य लाली वन्य जीव अभ्यारण्य पासीघाट के समीप फेमस है। आगे भीतरकनिका NATIONAL PARK उड़ीसा में है। यहाँ मैंग्रोव वन की कई प्रजातियां पाई जाती हैं। कछुए की चार प्रजातियां ओलिव रिडले कछुआ, ग्रीन सी कछुआ, हॉक्सबिल कछुआ और लेदर बैक कछुआ पाए जाते हैं। यह विश्व का सबसे बड़ा ऑलिव रिडले कछुआ प्रजनन स्थल है। भारत के भरतपुर जिले में स्थित केवलादेव घाना NATIONAL PARK पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। यहाँ साइबेरियन सारस प्रजनन के लिए प्रवास करते हैं। यहाँ से दो नदियां बाणगंगा और गंभीरी प्रवाहित होती हैं। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान हरियाणा के गुरुग्राम जिले में स्थित है। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान है मणिपुर में। यह इम्फाल और विष्णुपुर जिले में स्थित है। इसे 1977 में राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया। इस पार्क का प्रमुख जीव क्रिटिकली एंडेंजर्ड संघाई हिरण या डांसिंग डियर या मणिपुरी हिरण है। यह रामसार कन्वेंशन के अंतर्गत घोषित वेटलैंड है। अब एक लिस्ट में देख लेते हैं कि भारत के राष्ट्रीय उद्यान कहाँ-कहाँ, मतलब किस राज्य में स्थित हैं। पलामू या बेतला अभ्यारण्य झारखंड में, दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य झारखंड में, हजारीबाग वन्यजीव अभ्यारण्य झारखंड में। मतलब पलामू, दालमा और हजारीबाग वन्यजीव अभ्यारण्य झारखंड में है। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार में है। ये वही है विंध्याचल से लगी हुई कैमूर की पहाड़ियाँ। गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में, नल सरोवर अभ्यारण्य गुजरात में, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में, चंद्रप्रभा अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में, दुधवा और चंद्रप्रभा उत्तर प्रदेश में है ना।
बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में, भद्रा अभ्यारण्य कर्नाटक में, सोमेश्वर अभ्यारण्य कर्नाटक में, तुंगभद्रा अभ्यारण्य कर्नाटक में, मतलब कर्नाटक में बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, भद्रा, सोमेश्वर और तुंगभद्रा अभ्यारण्य उपस्थित हैं। आगे पाखाल वन्यजीव अभ्यारण्य तेलंगाना में और कावला वन्यजीव अभ्यारण्य तेलंगाना में, मतलब पाखला और कावला वन्यजीव अभ्यारण्य तेलंगाना में है। मानस राष्ट्रीय उद्यान असम में, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में, मानस और काजीरंगा असम में। घाना पक्षी विहार राजस्थान में, रणथंभौर अभ्यारण्य राजस्थान में और कुंभलगढ़ राजस्थान में। मतलब राजस्थान में पक्षियों का स्वर्ग कहा जाने वाला घाना पक्षी विहार, रणथंभौर अभ्यारण्य और कुंभलगढ़ अभ्यारण्य उपस्थित हैं। पेंच राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में, तांसा अभ्यारण्य महाराष्ट्र में, बोरीवली अभ्यारण्य महाराष्ट्र में उपस्थित हैं। मतलब महाराष्ट्र में तसा अभ्यारण्य और बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान है। अबोहर अभ्यारण्य है पंजाब में, चिल्का अभ्यारण्य उड़ीसा में, सिमलीपाल अभ्यारण्य उड़ीसा में, चिल्का और सिमलीपाल उड़ीसा में। वेदांतगल अभ्यारण्य तमिलनाडु में, इंदिरा गांधी अभ्यारण्य तमिलनाडु में, मुदुमलई अभ्यारण्य तमिलनाडु में स्थित है। तमिलनाडु में वेदांतगल, इंदिरा गांधी और मुदुमलई अभ्यारण्य है। डाम्फा अभ्यारण्य मिजोरम में, पेरियार अभ्यारण्य केरल में, पराम्बिकुलम अभ्यारण्य केरल में, पेरियार और पराम्बिकुलम केरल में। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में, पचमढ़ी अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। डचिंगम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में और किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में, पकुई वन्यजीव अभ्यारण्य अरुणाचल प्रदेश में है। सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य हरियाणा में है, ये तो हरियाणा की सुल्तान मूवी से याद हो जाएगा। रोहिला राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल में, भगवान महावीर उद्यान गोवा में, नोंगर वाइलेम अभ्यारण्य मेघालय में और केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर में स्थित है। चलिए अब भारत के विभिन्न बाघ अभ्यारण्यों की बात करते हैं। राजस्थान के जोधपुर निवासी कैलाश सांखल्य के नेतृत्व में पहली बार इंदिरा गांधी ने प्रोजेक्ट टाइगर 1973 नामक कार्यक्रम को प्रारंभ किया था। सांखल्य को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा बाघ रिजर्व नागार्जुन सागर श्रीशैलम आंध्र प्रदेश में स्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा बाघ रिजर्व पेंच महाराष्ट्र वाले हिस्से में स्थित है। विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित बाघ रिजर्व नामदफा राष्ट्रीय उद्यान अरुणाचल प्रदेश में है।
देश के 18 राज्यों में बाघ पाए जाते हैं। अब रेड डाटा बुक क्या है? सबसे पहले 1963 ईस्वी में सर पीटर स्कॉट ने अंतर्राष्ट्रीय रेड डाटा बुक की परिकल्पना की थी। रेड डाटा बुक ऐसे पशु पक्षियों और पौधों के बारे में जानकारी देता है जो विलुप्त या संकटग्रस्त होने की कगार पर हैं। इनका संकलन ज्वाइंट नेचर कंजर्वेशन कमेटी द्वारा किया जाता है। इस लिस्ट का पहला प्रकाशन हुआ था 1964 में। चलिए अपना भारत में बाघ अभ्यारण्यों की लिस्ट देख लेते हैं। असम में स्थित है मानस, नेमेरी, काजीरंगा और ओरंग बाघ रिजर्व। अरुणाचल प्रदेश में है नामदफा, पाकुई और कमलंग बाघ रिजर्व। आंध्र प्रदेश में नागार्जुन सागर श्रीशैलम बाघ रिजर्व है जो सर्वाधिक बड़ा है। इसका विस्तार तेलंगाना राज्य में भी है। बिहार में है वाल्मीकि बाघ रिजर्व। छत्तीसगढ़ में इंद्रावती, अचानकमार और उदंती सीता नदी बाघ रिजर्व है। झारखंड में पलामू या बेतला बाघ रिजर्व है। मिजोरम में डंपा बाघ रिजर्व है। राजस्थान में रणथंबौर, सरिस्का और मुकुंदरा पहाड़ी हिल्स बाघ रिजर्व उपस्थित हैं। कर्नाटक में बांदीपुर, भद्रा, नागरहोल, दांदेली अंशी और बिलीगिरी रंगनाथ मंदिर बाघ रिजर्व हैं। केरल में पेरियार और पारम्बिकुलम बाघ रिजर्व हैं। मध्य प्रदेश में कान्हा, पेंच, बांधवगढ़, पन्ना, सतपुड़ा, संजय डुबरी आदि सर्वाधिक बाघ रिजर्व हैं। महाराष्ट्र में मेलघाट, पेंच, तडोब अंधेरी, सह्याद्री, नवेगांव नागजिरा और बोर बाघ रिजर्व हैं। उत्तर प्रदेश में दुधवा, अमानगढ़ और पीलीभीत बाघ रिजर्व हैं। उत्तराखंड में जिम कार्बेट और राजाजी बाघ रिजर्व। पश्चिम बंगाल में सुंदरवन और बुक्सा बाघ रिजर्व। तेलंगाना में कंवल बाघ रिजर्व। उड़ीसा में सिमलीपाल और सतकोशिया बाघ रिजर्व। तमिलनाडु में कालकड मुंदथुरई, अन्नामलाई, मधुमलाई और सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व हैं। इन सभी टाइगर रिजर्व्स में से 1973 में नौ टाइगर रिजर्व्स की स्थापना की गई थी। चलिए अब देख लेते हैं बायोस्फीयर रिजर्व्स की लिस्ट। पहला BIOPHERE RESERVE 1986 में नीलगिरी जैव आरक्षित क्षेत्र था। यह तमिलनाडु में है। फिर आगे 1988 में नौकरेक BIOPHERE RESERVE मेघालय में और 1998 का ही नंदा देवी BIOPHERE RESERVE उत्तराखंड में स्थापित था। फिर 1989 में दक्षिण पूर्व में एक ट्रायंगल के रूप में 1989 में मन्नार की खाड़ी, 1989 में सुंदरवन और 1989 में ही ग्रेट निकोबार BIOPHERE RESERVE स्थापित हुआ। मैप में इनके पॉइंट्स को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल जरूर बनेगा। फिर आगे 1994 में सिमलीपाल जैव आरक्षित क्षेत्र बनता है।
फिर 1997 में डिब्रू साइखोवा BIOPHERE RESERVE बनता है, जो असम में स्थित है। 1998 में दिहांग दिबांग BIOPHERE RESERVE होता है, जो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। फिर 1999 में पचमढ़ी BIOPHERE RESERVE बनाया जाता है। इसके बाद सन 2000 में दो BIOPHERE RESERVE आते हैं। पहला असम में कांजीरंगा BIOPHERE RESERVE और दूसरा सिक्किम में कंचनजंगा BIOPHERE RESERVE. फिर अगस्ता मलाई BIOPHERE RESERVE आता है 2001 में, जो कि केरल और तमिलनाडु दोनों में ही स्थित है। फिर 2005 में अमरकंटक BIOPHERE RESERVE बनता है, जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की बॉर्डर पर स्थित है। आगे 2010 में शेषाचलम BIOPHERE RESERVE है, जो आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसके बाद 2011 में पन्ना BIOPHERE RESERVE बनता है, जो मध्य प्रदेश में है। अब इस लिस्ट में दो बायोस्फीयर रिजर्व्स को हमने मिस कर दिया। पहला है गुजरात में 2008 में बना great Rann of Kutch biosphere reserve और दूसरा है 2009 में बना कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश में। तो ये लिस्ट थी बायोस्फीयर रिजर्व्स की और वे कब स्थापित हुए उनके बारे में। अब इस टॉपिक के साथ ही कुछ महत्वपूर्ण दिवस और सप्ताह की बात कर लेते हैं साइंस से रिलेटेड। वन महोत्सव मनाया जाता है जुलाई के पहले वीक में। नेशनल साइंस डे 28 फरवरी को होता है और इस बार तो एपीजे अब्दुल कलाम जी की जयंती में इनोवेशन सप्ताह भी मनाया गया था। फिर वर्ल्ड फॉरेस्ट डे आता है 25 मार्च को, वर्ल्ड वाटर डे आता है 22 मार्च को, वर्ल्ड हेल्थ डे आता है 7 अप्रैल को, वर्ल्ड अर्थ डे है 22 अप्रैल को, वर्ल्ड रेड क्रॉस डे है 8 मई को, नो टोबैको डे या एंटी टोबैको डे आता है 31 मई को, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून को, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई को, वर्ल्ड मलेरिया डे 20 अगस्त को, वर्ल्ड मॉस्किटो डे 29 अगस्त को, वर्ल्ड ओजोन डे 16 सितंबर को, वर्ल्ड ब्लड डोनेशन डे 1 अक्टूबर को, वर्ल्ड एनिमल डे 3 अक्टूबर को, वर्ल्ड हैबिटेट डे या पर्यावास दिवस 4 अक्टूबर को, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे अक्टूबर के पहले वीक में, एड्स डे 1 दिसंबर को, वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रिवेंशन डे 2 दिसंबर को, भोपाल गैस डे 3 दिसंबर को और ह्यूमन राइट डे आता है 10 दिसंबर को। आज इस वीडियो में हमने NATIONAL PARK, wild life sanctuaries और बायोस्फीयर रिजर्व्स के साथ साथ विभिन्न दिनों के बारे में भी देख लिया। लेक्चर बस इतना ही रखते हैं। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी के लिए चलता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for listening.